नमस्कार मैं हूँ विज्वा और आप देख रहे हैं One India चेहरे परी अलग ही भाव होंगे बाँ दमदार आवाद ये हैं रामया जो शिवगामी देवी के करदार से छागई थी हिंदिस सिनेमा प्रेवियों के लिए शिवगामी का नाम नया नहीं है फिल्म में गुसेल चेहरा माथे पर चमक और वीरांगना जैसी शक्सियत शिवगामी यानि रामया कृष्णन ने बॉलिवोड की कई फिल्मों में काम किया आई जानते हैं रामया से जोड़ी कुछ अंसुनी कहानिया रामया कृष्णन का जन 15 सितंबर 1970 को चन नय में हुआ था 13 साल की उमर में उन्होंने फिल्मों में एक्टिंग करनी शुरू कर दी अपने दमदार एक्टिंग से रोटे खड़े कर देने वाली डामया असल जिन्दगी में काफी ग्लामरस है उनकी कुछ फिल्मे और तस्वीरें देखकर यकीन करपाना मुश्किल होगा कि ये वही रामया है जिन्होंने बाहु बनी में राजमाता का करदार निभाया था रामया ने अपने करियर के शुरूआत सौथ फिल्म इंडस्री से की थी सौथ में अच्छा काम करने के बाद उन्होंने बॉलिवूर का रुख किया और 1988 में पहली फिल्म दयावान की जिसमें उनके साथ विनोध खन्ना और माधुरी दिक्षित लीड रोल में थे हालाकि इस फिल्म में उन्हें कुछ खास फायदा नहीं हुआ और 4-5 सालों तक रामिया को कोई हिंदी फिल्म नहीं मिली जिसके बाद रामिया ने फिर से साउथ का रुख कर लिया फिल्म बाहु बली रामिया की करिया की एक माइल स्टोण फिल्म है अपनी अनुभाव शेयर करते हुए एक बाद रामिया ने बताया था कि डिरेक्टर राजा मौली से लगातार दो घंटे तक कहानी सुनती रही उनका हर शौट, हर सीन बिलकुल क्लियर था इस फिल्म के लिए उन्होंने कोई खास तयारी नहीं की थी जैसे ही कपड़े और गहने पहनी वो शिवगामी में तबदील हो गई इस फिल्म के बाद नकेवल साउथ में वलकि देश विदेश में भी लोग उन्हें शिवगामी के रूप में जानने लगे रामया ने बाहुबली टू के लिए करीव 2.5 करोड चार्ज के थे रामया की संपत्ती की बाद करें तो उनके पास करीब 32 करोड की संपत्ती है साथ ही एक Mercedes Bench S350 है जिसकी कीमत करीब सवा करोड रुपए है रामया का चन्नय में एक बंगला भी है फिलहाल वो अपने परिवार के साथ यहीं रहती है बाहुबली फिल्म के दोनों सीरीज ने बॉक्स ओफस पर तहल का मचा दिया था इन दोनों ही फिल्मों में जितना प्रभास के किरदार को सरहा गया उतनी ही पॉपुलर हुई बाहुबली की मा शिवगामी देवी राजा मॉली के इस किरदार के लिए पहली वसंद रामा कृष्णन नहीं बलकि बॉलिवुड दिवंगत आक्ट्रिस श्री देवी थी कहा जाता है कि S.S. राजा मॉली ने शिवगामी के किरदार के लिए श्री देवी से संपग किया था हलाकि बाद में श्री देवी ने इसे मना कर दिया था दिल्चस बात यह कि रामिया कृष्णन के साथ ऐसा पहले भी हो चुका है इससे पहले साल 1999 में रजनिकान के फिल्म पद्यप्पा में भी रामिया के साथ कुछ ऐसा ही हुआ इस फिल्म में रामया ने नीलामबरी का कर्दार निभाया जो रामया के करियर में टर्निंग पॉइंट बना था सोर्सिस की बाने, तो नीलामबरी के कर्दार के लिए रामया से पहले एश्वजाराय बच्चन को ओफर किया गया था आज आलम यह है कि हर कोई रामया कृष्णन को राजमादा के किर्दार से पहचानता है रामया इससे पहले कई बड़ी बॉलिवुड फिल्मों में बड़े स्टास के साथ काम कर चुकी है आपको याद दिला दे कौन कौन सी है वो फिल्मे रामया के हीरो में शारुखान विनोत खन्ना और अमिताब बच्चन का नाम शामिल है इन सभी हीरो के साथ रामया होट सीन तक दे चुकी है आपने भी रामया को इन हीरो के साथ देखा होगा लेकिन लाइम लाइट में ना आने की वज़़े से लोग उन्हें भूल चुके है और फिर वो बाहुबली से एक बार फिर चर्चा में है शारुखान रामया ने शारुख के साथ फिल्म चाहत में काम किया था इस फिल्म में शारुख के उपोजिट पूचा भथ थी फिल्म का गाना दिल की तैनहाई सुपर हैट हुआ था इस फिल्म में रामया को काफी पसंद किया था अमिताब बच्चन रामया ने 1998 में आई फिल्म में बड़े मिया, छोटे मिया में अमिंता बच्चन के साथ काम किया था दर्शकों ने इस जोडी को खुँद पसंद किया इस फिल्म में गोविंदा और रमीना टेंडन लीड रोल में नज़र आये थे विनोध खन्ना, रामया ने विनोध खन्ना के साथ फिल्म परंपरा में काम किया था जो कि 1993 में आई थी, इस फिल्म में दोनों की केमिस्ट्री देखने लाएक थी साल दोहजार सत्तानवे में आए फिल्म में रामया ने जैकी श्रॉप के साथ भी काम किया इस फिल्म में दोनों का रुमैंस दिखाया गया गोविंदा डिविडधावन के फिल्म बनार सी बाबू में भी रामया गोविंदा के साथ ठुमके लगाती नजर आई थी तो ये है डामया कृष्णन की अनसुनी कहानिया इस वीडियो में फिल्हाल इतना ही